नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो जी मेरी रसोई का हाल आपने देख ही लिया है, कितना हसीन, कितना खूबसूरत हो रहा है। ऐसा हो रहा है कि बस देखती रहूँ देखती रहूँ इसको। तो जी खैर, ये सेम उसी दिन का वीडियो है जिस दिन मैंने हाउस क्लीनिंग की थी, पूरी अपने घर की डीप क्लीनिंग की थी, उसी दिन का ये वीडियो है, यानी कि वीरवार का। तो उस दिन पहले मैंने जो है किचन की सफाई की थी, उसके बाद मैंने घर साफ़ किया था अपना, क्योंकि किचन में टाइम ज़्यादा लग गया था। मुझे ये था, मैंने कहा चलिए किचन से शुरू करूँगी तो थोड़ा टाइम लगेगा, उसके बाद बाकी, लेकिन किचन में ही तीन चार घंटे मुझे लग गए साफ़ करने में। और कितना भी थोड़ा थोड़ा करके कर लो, लेकिन किचन में काम हो ही बहुत जाता है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले जो नाश्ते पानी के बर्तन हैं सारे वो मैं साफ़ करूँगी, क्योंकि बर्तन साफ़ होके एक साइड रखे जाएंगे तो काफ़ी सारा स्पेस सा निकल जाएगा। लेकिन जब तक बर्तन झूठे पड़े रहेंगे तब तक चाहे मैं जितनी मर्जी सफाई कर लूँ वो नहीं नज़र आएगी। तो इसीलिए मैं कहा चलिए पहले मैं जो बर्तन है वो कर लेती हूँ। और बहुत सारे बर्तन हो गए थे क्योंकि सुबह का नाश्ता पानी था, सारा कुछ हुआ था। और गंदगी सफाई का मैं बताऊँ आपको किचन की, आप जैसा कि मैं गई थी बाहर, कई दिन लग गए थे वहाँ पे, उसके बाद आके फिर सफाई नहीं हो पाई, फिर बीच में तबीयत ख़राब होगी। अब इन्होंने बेचारों ने खुद किया, जैसे भी किया, बर्तन वगैरह धोए, इतना तो हो नहीं पाता, जो भी इनसे हो पाया इन्होंने किया। तो पीयू के डैडी को शायद मैंने आपको पहले बताया कि उनको सफाई का मुझसे भी ज़्यादा है, और किचन तो बिल्कुल भी गंदा नहीं होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने खाना बनाया था एक दिन बीच में खाना बनाया था उन्होंने, तो उन पे काम नहीं हो पाया किचन में। तो वो मुझे बोल ही रहे थे कि इंदू जब भी तबीयत ठीक होगी तो पहले किचन को साफ़ करिए कि किचन में मतलब काम नहीं हो पा रहा। और ये है भी कि जब तक किचन गंदा होता है काम नहीं हो पाता, चाहे सारी चीज़ों में गंदगी थोड़ा सा गंदा बर्दाश्त हो जाता है, लेकिन किचन में नहीं हो पाता। हालांकि इतना नहीं था, लेकिन बस वही है कि जब सामान इधर से उधर, उधर से इधर रखा गया तो वो मतलब सफाई नहीं हो पाई, यूज किया गया लेकिन उसकी क्लीनिंग नहीं हो पाई। तो जो नाश्ते के बर्तन थे वो मैंने कर दिए थे साफ़। उसके बाद जो नीचे बड़े बर्तन रखे थे नीचे वाली बास्केट में, जिसमें कि मैं एक्स्ट्रा बर्तन रखती हूँ, बड़े बर्तन रखती हूँ, वो भी मैंने निकाल के सारे मांज दिए हैं, क्योंकि धूल मिट्टी सी उन पे भी लगी जाती है, यूज तो हो नहीं पाया उनका, जो मैं यूज कर रही थी वही धो रही थी, तो इस वजह से। और उसके साथ ही जो वो बास्केट है वो भी मैंने धो दी है साथ के साथ ही। अब क्योंकि भाई किचन की डीप क्लीनिंग हो रही है तो सारी चीज़ें धोई जाएंगी। हालांकि मैंने बहुत कम पानी का इस्तेमाल करते हुए आज अपने किचन की डीप क्लीनिंग की है। तो यहाँ पे पहले ये बर्तन जो है इनको मैं रख दूँगी धो के सारों को बाहर धूप में।
तो जी बर्तन वगैरह का काम निपटने के बाद अब बारी आ जाती है किचन के डब्बों की। तो आप हमेशा मुझे पूछते हैं कि ये जो डब्बे हैं ये मैंने कहाँ से लिए हैं। ये डब्बे मैंने जो हैं अमेज़ोन से लिए हैं। आप वहाँ पे किचन जो है किचन कंटेनर करके अगर सर्च करते हैं तो आपको आराम से मिल जाएंगे। मैंने अमेज़ोन से लिए हैं, शायद मीशो पे, फ्लिपकार्ट या और जो ऑनलाइन शॉपिंग ऐप है उन पे भी आपको ये आराम से मिल जाएंगे। स्टार्टिंग में मैंने ये मंगवाए थे, बीस डब्बे थे मेरे पास, दस डब्बे छोटे और दस डब्बे बड़े। उसके बाद फिर जब मेरे पास सामान ज़्यादा था, डब्बे कम थे, तो मैंने बारह डब्बों का सेट दोबारा मंगवाया था जिसमें कि छः डब्बे छोटे थे और छः बड़े। फ़िलहाल मेरे पास जो है काफ़ी सारे डब्बे हो रखे हैं, आ, कितने बताऊँ मैं, थर्टी टू के लगभग मेरे पास जो हैं ये डब्बे हैं शायद, जहाँ तक मुझे लगता है, हाँ इतने ही। और सच में मेरा ना मन बहुत दुखी सा हो रहा था किचन को देख के अपने, क्योंकि देखिए भाई जब साफ़ सुथरा रखते हैं और एकदम से यूँ लगता है कि भाई किचन गंदा हो गया तो मन सा दुखी हो ही जाता है। और किचन की हालत सच में बहुत ख़राब हो रही थी। मैं खुद किचन में अगर काम करती हूँ तो मैं थोड़ा बहुत समेट देती हूँ, लेकिन उस टाइम बस मुझे ये भी बहुत रहता है कि बच्चे जो है वो टाइम पे खाना खा लेते हैं। एक बार आंसू ने उधर से बना के भेजा था खाना, फिर एक दिन मैं खुद ही बनाने लगी थी, मेरी तबीयत बीच में ही ख़राब होगी, मुझे खिचड़ी बनानी थी तो फिर वो छोंक दी थी। फिर एक दिन पीयू के डैडी नहीं बनाया था, तो इस तरीके से करके जो दो दिन का काम है मेरा वो चला है। बीच बीच में उठ के थोड़ा बहुत मैं करती रही, जैसे आराम लगा बर्तन वगैरह मैं करती रही, लेकिन फिर भी इतना नहीं हो पाता प्रॉपर जो हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए पहले जो ये किचन के कंटेनर हैं ये मैं ऐसे ही धोने लगी थी। मैंने कहा चलिए मैं बार बार से ही धो देती हूँ, क्यों खम्मा खाई मेहनत लगाई, साफ़ तो है अंदर से। मैंने कहा फिर मैं कहा नहीं चल जब तू कर ही रही है तो इनको कर ले अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे जो ये डब्बे हैं इनमें से सामान निकाल निकाल के मैं रख रही हूँ, क्योंकि फिर मुझे ध्यान आया कि भाई बरसात है तो सामान ख़राब ना हो गया हो, तो मैं कहा चल निकाल के इनको धूप में रख आती हूँ। तो भगवान का शुक्र है कि ये चीज़ें ख़राब नहीं हुई मेरी। हालांकि आटा मैंने कल भी बताया था कि आटा जो है वो ख़राब हो गया था, उसमें कीड़े हो गए थे, तो वो बाहर मैंने छान के जो छान के साफ़ करके वो गाय के आगे रख दिया था। उसके बाद जो ये कि डब्बों में सामान था इतना तो नहीं था मेरे पास, मैंने लिया नहीं था क्योंकि हमें पता था कि जाना, तो लिया नहीं था इतना, लेकिन जो भी था वो भी ठीक ही था। एक दो चीज़ को, छोटी मोटी चीज़ को छोड़ के बाकी सारा ही जो सामान है वो ठीक था। और ये जितना भी बचा हुआ सामान है अब इसको मैं रख आऊँगी फोल्डिंग डाल के छत पे, ताकि इसको धूप सी लग जाएगी तो ये ठीक हो जाएगा। तो सामान वगैरह रखने के बाद अब जो है बचा कुचा जितना भी सामान है वो मैंने रख दिया है। अब जो है मैं करूँगी डब्बों को साफ़, पहले इनको मैं मांज लूँगी और उसके बाद मैं इन्हें धोऊंगी।
तो जी डब्बे वगैरह धो के अब इनको मैं रख दूँगी धूप में, जिससे कि ये सूख जाएं। हालांकि बादल से हो रखे थे थोड़े से, तो कोई मैं कहा चल पहले मैंने इसको उलट के रख दिए, उसके बाद जब इनका पानी सा सूख गया तो थोड़ी देर बाद आके मैंने इनको जो है वो सीधा करके रख दिया ताकि अंदर की तरफ भी इनको धूप लग जाए। उसके बाद मैं आ गई हूँ वापस नीचे। तो नीचे जो छोटे मोटे से डब्बे थे, जो मतलब मेन डब्बे तो वही हैं, किचन के कंटेनर जो है वही हैं, लेकिन उसके अलावा जो छोटा मोटा सा सामान था वो भी मैंने निकाल दिया है। और बाकी जो है अब मैं झाड़ पोंछ के यहाँ पे पेपर डाल दूँगी। मुझे अभी वो लेके आने हैं जो किचन रैक में डालने के जो वॉलपेपर होते हैं ना, एक तो चिपकने वाले होते हैं, वो मैं मंगवाऊंगी क्योंकि जो वैसे होते हैं वो फिसलते रहते हैं, लेकिन मुझे चिपकने वाले मंगवाने हैं, तो वो मैंने ऑर्डर किए नहीं है, करूँगी, मैं सोच रही थी, मैंने कहा करूँगी तो वो मंगवाऊंगी। लेकिन फ़िलहाल जो है मैं पेपर ही डाल रही हूँ। इनको भी चेंज करना मतलब थे घर में तो मैं कहा चले कोई नहीं, सबसे सस्ता काम है, पैसे बचाओ अभियान चलाओ, क्योंकि काफ़ी खर्च हो गया है अभी जब हम घूम के आए हैं तो काफ़ी सारा खर्च हो गया है वहाँ पे जाके। तो मैं कहा चलिए कोई नहीं। तो यहाँ पे जो है पेपर मैंने अलमारियों में डाल दिए हैं, जो डब्बे एक्स्ट्रा थे वो मैंने रख दिए हैं अभी यहाँ पे, क्योंकि बाद में जब डब्बों में मैं सामान डाल लूँगी उसके बाद ही यहाँ पे प्रॉपरली मैं रख पाऊँगी सामान को। तो अभी जो है मैं जो इतना भी छोटा मोटा सा जो सामान है जिसको कि मतलब मैं ऐसे ही करके रख सकती हूँ वो मैंने रख दिया है, और बाकी जो भी था थोड़ा बहुत सामान जैसे भी था वो मैं करके रख दूँगी। और फ़िलहाल अब जो है यहाँ पे करने के बाद मुझे है जो वो करना है स्लेब साफ़, पीछे की टाइलें वगैरह साफ़ करनी है और खिड़की वगैरह गैस वगैरह सारी साफ़ करनी है। गैस तो वैसे भी साफ़ करते ही है, लेकिन टाइल्स जो है मैं वैसे कपड़ा मार देती हूँ, गिल्ला कपड़ा मैं हर रोज़ ही मार देती हूँ कम से कम सारी टाइलों पे, लेकिन फिर भी यह है कि जब हम डीप क्लीनिंग कर ही रहे हैं तो साबुन से साफ़ करने के बाद उसके बाद फिर मैं गिल्ले कपड़े से साफ़ कर दूँगी। और जैसा कि मैंने बताया कि मैं पानी कम इस्तेमाल कर रही थी, तो उसी की तरह उसी से ही मैंने दिखाऊंगी आपको कि मैंने कैसे टाइल साफ़ की। पहले यहाँ पे जो मेरी मिक्सी है इसको मैंने साबुन से ही साफ़ कर दिया, उसके बाद कपड़े को गिल्ला करके इसको मैं पोंछ दूँगी। तो मेरी ये मिक्सी काफ़ी अच्छी है और मुझे बहुत अच्छी भी लगती है। ये बटरफ्लाई ब्रांड की है और पिछले दो साल से ये मेरे पास है। हालांकि मैं इतना यूज नहीं करती, लेकिन जितना भी करती हूँ तो उसका रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोग मुझे पूछ रहे थे कि जो मेरी मिक्सी है वो कौन से ब्रांड की है, तो ये बटरफ्लाई ब्रांड की है और मैंने अमेज़न से ही इसको लिया था।
तो देखिए यहाँ पे अब जो है मैं जो बर्तन साफ़ करने वाला स्क्रब होता है उसी से ही मैं टाइल्स और स्लेब जो प्लेटफॉर्म है उसको मैं कर दूँगी साफ़ और गैस को भी सारे को। उसके बाद एक भिगोने में पानी लेके पहले मैं थोड़ा सा मतलब जिससे कि साबुन सी उतर जाए दीवार पे से, ऐसे करूँगी साफ़। उसके बाद साफ़ पानी लेके मैं इसको फिर दोबारा साफ़ करूँगी और उसके बाद जो कॉटन का सूखा कपड़ा होता है उससे मैं टाइलों को पोंछ दूँगी, जिससे कि अगर उन पे पानी के कोई निशान भी रह गए हैं तो वो साफ़ हो जाए। तो देखिए यहाँ पे मैंने पानी जो है पाइप से नहीं धोई है खिड़की वगैरह कुछ भी। तो बस यहाँ पे देखिए अब मैं गिल्ले कपड़े से सारी टाइल्सें साफ़ कर दूँगी। तो जी टाइल्स वगैरह मेरी हो गई हैं साफ़, स्लेब भी मेरा साफ़ हो गया है और देखिए अभी से ही फ़र्क नज़र आना शुरू हो गया। अब बारी आती है नीचे वाली साइड की, तो ओपन ही है नीचे वाली साइड भी, जो दो डब्बे रखे हैं, दो तीन ही डब्बे रखे हैं, क्योंकि जो एक्स्ट्रा सामान है वो मैंने स्टोर में रखा हुआ है। किचन में सिर्फ मैंने ज़रूरत का सामान रखा हुआ है, क्योंकि जो यहाँ पे कबर्ड हैं, जो कपबोर्ड लगे हुए हैं, अलमारी ये जो भी है वो भी छोटी है, उसमें इतना स्पेस नहीं है कि भाई उसमें ज़्यादा सामान मैं रख सकूँ। तो सिर्फ जो रोज़ के डब्बे हैं यूज करने के वो मैं रखती हूँ किचन में, और चीनी आटे के जो डब्बे हैं वो रखती हूँ। बाकी जितना भी सामान है मेरा एक्स्ट्रा वो मैं सारा स्टोर में रखती हूँ। तो देखिए यहाँ पे डब्बों को मैंने साफ़ कर दिया है कपड़े से, ऐसे ही गिल्ले से। उसके बाद झाड़ू वगैरह लगा के पहले मैं धो दूँगी किचन को। ज़्यादा पानी नहीं डाला मैंने, जिस पानी से टाइलें साफ़ की थी वही पानी बच रहा था, तो वही डाल के मैंने यहाँ पे पहले झाड़ू लगा दी, उसके बाद वाइपर लगा दिया और उसके बाद मैं लगा दूँगी पोछा। अब तो पोछा वगैरह लगाने के बाद जो बर्तन बाद में बचे थे, जैसे कि ये जो क्या बोलते हैं इसको, मसालदानी है या दो जो छोटे मोटे से बर्तन हैं वो भी सारे मैं मांज दूंगी और इनको भी मैं मांज धो के छत पे धूप में रखे होंगी। मैं कहती जिससे इन पे धूप लग जाए, अच्छी तरह सूख जाए। नहीं तो क्या होता है कि डब्बों के अंदर पानी रह जाता है, अगर हम उनको वैसे भी सुखाते हैं तो पानी रह जाता है, तो धूप में अच्छी तरीके से सूख जाते हैं, थोड़े से सैनिटाइज भी हो जाते हैं धूप से। तो यहाँ पे देखिए बस मैंने यहाँ पे मतलब ये मेरा लास्ट काम था किचन का, तो डब्बे धोना, उसके बाद मसाले वगैरह जब डलेंगे जब डब्बे सूख जाएंगे। तो ये वाला काम निपटा के फिर मैं अपना नहाई धोई, बाकी मैंने सारे काम किए। और उसके बाद अब आ गया है ये शाम का टाइम। तो यहाँ पे प्योर ईयर आई गई थी स्कूल से, सारा कुछ हो, मतलब खाना पीना करके शाम का टाइम है ये, साढ़े तीन बजे के करीब होंगे, कितने मुझे नहीं पता।
तो यहाँ पे अब जो सामान मैंने धूप में रखा हुआ था उसको आ गई है नीचे लेके जाने की बारी। तो यहाँ पे पीहू रूही भी मेरी मदद कर रही है और मेरी बेटियाँ मेरी बहुत मदद करती हैं हर काम में, कुछ भी हो वो कोशिश करती हैं जो उनके करने का है वो वो करने की सोचती हैं। ऐसा नहीं है कि भाई वो करने की नहीं। तो यहाँ पे देखिए आगे हैं हम नीचे और ये देखिए कृष्णा को भी देखिए आप, पीहू रूही को तो छोड़िए, कृष्णा को भी देखिए, कृष्णा भी पूरी हेल्प करता है जितनी भी इससे हो सकती है। तो यहाँ पे अब जो डब्बे हैं उनमें मैं सामान डाल दूँगी। और जैसे कि मैंने बताया राशन मैंने मंगवाया नहीं था, तो आधे डब्बे जो है मेरे वो खाली थे और जो सामान थोड़ा थोड़ा तो मैंने जो छोटे वाले डब्बे हैं आधा किलो के उनमें निकाल दिया। जो बड़े डब्बे हैं वो मेरे उनकी जो क्वांटिटी है वो 1100 एम एल की है, यानी कि एक क्या बोलते हैं उसको, एक किलो से सामान इनमें ज़्यादा आ जाता है, थोड़ा सा ज़्यादा, एक किलो ही मान के चलिए आपकी एक किलो का सामान जो है इनमें जो बड़े वाले डब्बे हैं उनमें आ जाता है और आधी किलो सामान जो है छोटे वाले डब्बों में आ जाता है। तो सामान थोड़ा थोड़ा सा ही बच रहा था, दाल वगैरह जो भी थी तो वो मैंने छोटे डब्बों में रख दी है। और अब उसके बाद जो है मैं यहाँ पे आ गई हूँ किचन में। तो जो खाली डब्बे हैं वो मैंने रैक पे सबसे ऊपर रख दिए हैं, जो ये अलमारी है सबसे ऊपर इसमें रख दिए हैं। और इस साइड जो है यहाँ पे सारे छोटे डब्बे आ गए हैं, क्योंकि सामान जो है ज़्यादातर छोटे डब्बों में ही है। तो एक साइड ये आ गए हैं मेरे छोटे डब्बे, इनको मैं यहाँ पे रख दूँगी। और इसी तरीके से करके मैं जो सारा सामान है वो अलमारियों में सेट कर दूँगी। तो जी देखिए अलमारी वगैरह में मेरे जो डब्बे हैं वो सेट हो गए हैं। अब जो बर्तन धोए हुए रखे थे उनको लगाने की बारी है रैक में। और बर्तन भी मतलब मैंने ज़्यादा सामान नहीं निकाला हुआ है कुछ भी, क्योंकि भाई देखिए इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है तो जितनी है उतने में ही मैं कर लेती हूँ। तो देखिए फाइनली जो है मेरा किचन हो गया है बिल्कुल साफ़ सुथरा और सच में अब जाके जो है किचन में मन लगेगा काम करने में। और मेरी मेहनत जो है वो रंग लाई नहीं, तो स्टार्टिंग में आपने देखा था कि मेरे किचन की क्या हालत थी और अब देखिए मेरे किचन को बिल्कुल चमक गया है। मतलब आप लिटे लिटे भी फिरेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो जी बताइए ज़रूर मुझे कि मेरा किचन कैसा लग रहा है साफ़ सुथरा सा। तो जी फाइनली मेरा जो किचन है वो हो गया है साफ़ सुथरा बिल्कुल, और आपने देख भी लिया। अब जाके कुछ सुकून सा मिल रहा है कि हाँ भाई किचन है, नहीं तो आतंक इतना खतरनाक वाला मच रहा था ना सुबह जब देखा था आपने।
पर अब यह है कि चलिए अब तसल्ली सी होगी, थकान तो जरूर हो रही, लेकिन किचन साफ सुथरा हो गया, वो सबसे बड़ी बात हो जा। और पीहू के डैडी कई दिन से, कई दिन से क्या, जिस दिन से आए हम वहाँ से उसी दिन से परेशान हो रहे। बीच में मेरी तबीयत खराब होगी तो यूँ ही कह रहे जब भी ठीक हो जाएगी पहले रसोई साफ करिए, रसोई साफ करिए, रसोई साफ करिए। तो आज होगी किचन साफ, और है भी कि साफ सुथरी सी किचन में काम करते हुए मन लगे। तो जी चलिए खैर अभी आई हुई हैं ये दीदी, अब मैं बैठ के इनके साथ चाय पीऊंगी क्योंकि मैंने चाय नहीं पी। <laughs> पहले मैं पीयू के डैडी को बोल रही थी, मैं कहा आप रुक जाओ मैं चाय पी लूँगी, मैं भी बना लूँगी आप भी। तो वे चले गए, तो फिर फटाफट उन्होंने दीदी को भेजा कि आप जाओ आप चाय पियो। तो <laughs> अब जो है मैं बनाऊंगी चाय अपने लिए और दीदी के लिए, और उसके बाद दीदी के पास बैठ के फिर मैं पढ़ाऊंगी बच्चों को, क्योंकि भाई उनका भी काम बहुत ज़रूरी है। अभी तो खैर काम बहुत पड़े, पूरी साफ़ सफाई तो मैं कह नहीं सकती कि होगी, लेकिन जितनी भी होगी वो बहुत है। तो चलिए जी बस इस वीडियो को यहीं पे ही रोकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। आप लोग अपना बहुत ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए राधे राधे।